Hello and I welcome you to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. ना मुझे अच्छे याद है कि 9 मार्च की रात को पाकिस्तान में एक काफी बड़ा धमाका हुआ था। इन लोगों ने यहाँ पर क्लेम किया कि कुछ आसमान से गिरा है और इसका इम्पैक्ट इतना बड़ा था कि जमीन पे कई घर जो है इनके डिस्ट्रॉय हो गए, कई जो व्हीकल्स हैं इनके यहाँ पर कई गाड़ियां थी उसके शीशे टूट गए और काफी घंटों तक पाकिस्तान को समझ नहीं आया कि यहाँ पर हुआ क्या है। इनको पहले लगा कि इनका खुद का एक फाइटर जेट शूट डाउन हो चुका है, फिर इन लोगों ने क्लेम किया कि कोई आर्मी ड्रोन यहाँ पर शूट डाउन हुआ है। और यहाँ पे मैं दिखाना चाहता हूँ कि आम लोगों ने वहां पर उस जगह की रिकॉर्डिंग करते टाइम क्या कहा था। ये पाकिस्तान की फुटेज है।
मैं अभी मियां चन्नू जो शेल का पेट्रोल पंप है उधर खड़ा हूँ। मैंने तेल डलवाने के लिए गाड़ी रोकी थी। मैं अभी देख सकते हैं आपके एक जहाज गुजरा है और उसमें से कोई चीज़ गिरी है, ठीक है, वो उसके उससे इतना ज़ोरदार ब्लास्ट हुआ है कि जिससे गाड़ियों के शीशे टूट गए हैं और मेरी गाड़ी की डिक्की खुद ब खुद खुल गई है। ये देखें, मेरे साथ बच्चे थे, मैं अपने वालिद को निश्तर लेके गया था, सरमद है मेरा नाम है। और मैं देखें कि मियां चन्नू मैं अभी, अभी भी इसी हाईवे पे ही खड़ा हूँ। मैंने अभी शेल से तेल डलवा के निकला हूँ मैं, और कोई जहाज आया, उसमें से कोई चीज़ गिरी और इतना बड़ा ब्लास्ट हुआ है कि साथ वाले चार पांच घर हैं जो ज़मीन बोस हो गए हैं। ये देखें लोग बड़ी स्पीड से उस तरफ जा रहे हैं।
तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि पाकिस्तान की आम जनता ने जब इनिशियली 9 मार्च को ये पूरा इंसिडेंट रिकॉर्ड किया था, तब सब लोगों ने ये क्लेम किया कि ऐसा लग रहा है कि या तो कोई फाइटर प्लेन क्रैश हुआ है या तो फाइटर प्लेन से अलग होकर कोई चीज़ गिरी है ज़मीन पर। खैर एक दिन बीत जाता है, पाकिस्तानी आर्मी बाय the way 9 मार्च को कुछ नहीं कहती, कोई स्टेटमेंट नहीं आती, किसी को नहीं पता। फिर 10 मार्च की रात को Pakistani Military के जो स्पोक्समैन हैं ये सामने आते हैं और ये लोग यहाँ पर क्लेम करते हैं कि देखिए इनके हिसाब से, इनके डेटा के हिसाब से हरियाणा में जो सिरसा है यहाँ से एक missile लॉन्च होती है, एक प्रोजेक्टाइल लॉन्च करी गई। फिर पाकिस्तान का वर्जन यहाँ पर यह है कि ये जो प्रोजेक्टाइल है इसने कंट्रोल खो दिया और फिर गलती से ये पाकिस्तान के एयर स्पेस में चली गई और पाकिस्तान की टेरिटरी में इनके हिसाब से 124 किलोमीटर डीप जाकर इसने पाकिस्तान की धरती को हिट किया। और जहाँ पे हिट किया आपने सुना कि काफ़ी जो घर है वो भी हिल गए थे, कई जो गाड़ियां हैं उनको भी डैमेज हुआ। थैंकफुली इस पूरे इंसिडेंट में कोई कैजुअलिटीज अभी तक रिपोर्ट नहीं करी गई है, किसी को यहाँ पर इंजरी नहीं आई, किसी की जान नहीं गई। नाउ इस पूरे इंसिडेंट के बारे में पाकिस्तानी आर्मी ने कहा क्या है ये मैं चाहता हूँ आप सुने। एक 59 सेकंड की वीडियो है, इसमें आपको थोड़ी सी और नॉलेज मिलेगी। उसके बाद मैं आपको ये बताऊंगा कि क्या ये जो प्रोजेक्टाइल है जो पाकिस्तान क्लेम कर रहा है, अगर ऐसा हुआ भी है तो क्या इसको पाकिस्तान ने शूट डाउन किया है या, या फिर इसने खुद ही हिट किया था पाकिस्तान की धरती को।
On 9th of March 2022 at 1843 hours, that is 6:43 p.m., a high-speed flying object was picked up inside Indian territory by Air Defense Operations Center of Pakistan Air Force. From its initial course, the object suddenly maneuvered towards Pakistani territory and violated Pakistan's airspace, ultimately falling near Mian Channu at 1850 hours, that is 6:50 p.m.
And when it fell, it also damaged some civilian property. Thankfully, no loss or injury to, to human life was caused.
अब पाकिस्तानी आर्मी के लिए यहाँ पर एम्बेरसिंग बात यह है कि पहली बात तो 9 मार्च को ये सब होता है, फिर 24 घंटे से भी ज़्यादा टाइम बीत जाता है, फिर 10 मार्च को रात को पाकिस्तान की आर्मी क्लेम करती है कि जी ये तो इंडिया से प्रोजेक्टाइल आई थी, इसने हिट किया है पाकिस्तान को। क्लियरली यहाँ पर हुआ क्या है, देखो अगर यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा इफ हम लगा के चल रहे हैं, अगर जेन्युइनली ये प्रोजेक्टाइल इंडिया से ही लॉन्च हुई थी और पाकिस्तान में ये हिट किया है तो पाकिस्तान की आर्मी के रेडार्स इतने ज़्यादा एक्टिव होने चाहिए थे कि ये आराम से 2-3 घंटे में बता देते कि ऐसा कुछ हुआ है। 24 घंटे इनको लग गए, मोस्ट प्रॉब्ली इनके रेडार्स ने कुछ पिकअप यहाँ पर किया नहीं होगा, इनको खुद ही पता नहीं लगा होगा कि हुआ क्या है। और इसलिए पाकिस्तान के D G I S P R ने कैटेगोरिकली ये भी बोला है कि आप ये अज्यूम मत कर लेना कि इंडिया का जो प्रोजेक्टाइल था इसको हमने शूट डाउन किया है, इस missile ने पाकिस्तान की धरती को खुद ही हिट किया था। ये मैं चाहता हूं ये क्लिप भी आप देख लें।
गिराया वाली जो आप बात करें, जैसे मैंने कहा कि ऑब्जेक्ट खुद गिरा है, खुद गिरा है, but we we were tracking it and we were very well aware कि ये किस डायरेक्शन में।
और यहाँ पर देखो ये बात भी अज्यूम करना काफ़ी मुश्किल होगा कि इंडिया से एक missile लॉन्च हुआ, उसकी डायरेक्शन गलती से चेंज हो गई, फिर पाकिस्तान में वो चला गया और इंडिया की साइड से भी अभी तक कोई स्टेटमेंट नहीं आई है। पाकिस्तान ने यहाँ पर बड़ा क्लेम कर दिया है। ये लोग अब कह रहे हैं कि इंडिया को अब एक्सप्लेन करना होगा कि मियाँ चानू में, जो इनका पंजाब का एरिया मियाँ चानू जहाँ पे ये सब हुआ था, वहां पे एक्चुअली हिट किसने किया था, ये अब इंडिया को एक्सप्लेन करना होगा। अब यहाँ पर आप कहेंगे इंडिया से प्रोजेक्टाइल इनकी धरती पे गिर गया, ये इतना गुस्सा फील नहीं कर रहे कि अगर ये सब हुआ इनको गुस्सा होना चाहिए। देखिए क्लियरली इनकी स्टोरी में बहुत सारे फ्लॉज हैं। कोई बड़ी बात नहीं होगी कि यहाँ पर पाकिस्तान का खुद ही एक प्रोजेक्टाइल हो जो पाकिस्तानी धरती पे क्रैश कर गया हो, सिविलियंस को यहाँ पे सिंस कुछ प्रॉपर्टी डैमेज हुआ है तो ये लोग यहाँ पर ब्लेम कर रहे हैं इंडिया को। और फिर एक एस्पेक्ट यहाँ पर ये भी हो सकता है कि आज के समय आपको पता होगा पाकिस्तान में पॉलिटिकल टर्मोइल चल रहा है, इमरान खान की कुर्सी खतरे में है, तो ऐसे टाइम में भी कभी-कभी जो इनकी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट है जनता का ध्यान भटकाने के लिए भी ऐसे काम करती है। अब ये तो खैर पाकिस्तानी आर्मी ने कहा है। इसके अलावा आप अगर देखो तो पाकिस्तान में कई जो इनके डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं ये लोग खुद ही क्लेम कर रहे हैं अपनी तरफ से कि पॉसिबिलिटी है कि जो ये प्रोजेक्टाइल हिट किया है पाकिस्तान को ये ब्रह्मोस हो। रीज़न इसका क्या है, रीज़न मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपके सामने फोटो है उस प्रोजेक्टाइल की जिसने पाकिस्तान की धरती को हिट किया था। आप नोटिस करेंगे कि यहाँ पे इस फोटो में ये जो पार्ट है ना, ये थोड़ा बहुत आप कह लीजिए सिमिलर है ब्रह्मोस missile से। ब्रह्मोस missile में भी आपको इस टाइप का जो ये हनीकॉम्ब पैटर्न है ये आपको दिखेगा, मगर हमको ध्यान रखना होगा कि इस टाइप का जो ये हनीकॉम्ब पैटर्न है ये सिर्फ ब्रह्मोस का नहीं और भी वेरियस मिसाइल्स का होता है, किसी और टाइप की प्रोजेक्टाइल का भी हो सकता है। तो 100% कह नहीं सकते यहाँ पर कि ब्रह्मोस ने यहाँ पे हिट किया पाकिस्तान को। और यहाँ पे ऑफकोर्स आपका क्वेश्चन आएगा कि अगर ब्रह्मोस ने ही हिट किया है, अगर मान लो पाकिस्तान का वर्जन यहाँ पे जो लोग ये कह रहे हैं उसको एक सेकंड के लिए ऑब्जर्व करते हैं, इनके हिसाब से इंडिया ने ब्रह्मोस टेस्ट किया, मिसफायर कर गया, पाकिस्तान को हिट कर दिया। अगर ये वर्जन सही है तो डैमेज बहुत ही बड़े स्केल पर नहीं होना चाहिए था। देखो मैं आपको ये बता दूं, ब्रह्मोस missile को भी काफी बार जब टेस्ट किया जाता है तब इस पर कोई वॉरहेड माउंट नहीं होता, मतलब कि कोई एक्सप्लोसिव इस पर लगे नहीं होते, ये उतना डैमेज करता नहीं है। हाँ डेफिनेटली कुछ ना कुछ डैमेज तो ये करेगा ही, क्योंकि यूजुअली मार्क थ्री की स्पीड पे ये ट्रैवल कर रहा था, तो इतनी तेज स्पीड से अगर कोई ऑब्जेक्ट हिट करती है धरती पर तो ऑब्वियसली आसपास उसका इंपैक्ट महसूस होगा। मगर मान लीजिए इस पर अगर वॉरहेड होती तो बहुत से लोग पाकिस्तान के यहाँ पर मारे भी जाते। नाउ ये देखिए है पाकिस्तान का क्लेम। अब इसके बाद क्वेश्चन ये आता है कि इंडियन गवर्नमेंट क्या स्टेटमेंट देती है, उस पर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, एक अपडेटेड वीडियो। अभी के लिए देखिए ये बहुत ही अजीब इंसिडेंट है, मैंने कभी भी ऐसा इंसिडेंट पहले नहीं देखा। It will be very interesting to see कि इंडियन गवर्नमेंट यहाँ पर कहती क्या है एंड uh, क्या जेन्युइनली यहाँ पर इंडिया का missile था जिसने हिट किया पाकिस्तान को, या फिर पाकिस्तान का खुद ही कोई यहाँ पर ड्रोन या कोई इनका missile मिसफायर कर गया है और ये अब ब्लेम इंडिया पे डाल रहे हैं। नाउ मैं आपसे पूछना चाहूँगा यहाँ पे आपका क्या ओपिनियन है, शेयर करिएगा कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूँगा। And I will make an updated video on this as soon as Indian government gives a statement. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार upsc एग्जाम के लिए जेन्युइनली प्रिपेयर करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक upsc, इस पर क्लिक करो और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे upsc कॉम्बो पैकेज, जिसके अंदर आप upsc प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर सकते हैं इन अ सिंगल परचेज। ये सारे कोर्सेज आप unacademy पे अलग-अलग परचेज करोगे, आपको आराम से ten to fifteen thousand rupees extra pay करने होंगे। तो एक तो यहाँ पे आपकी सेविंग होती है, उसके ऊपर एडिशनल यहाँ पे आपकी सेविंग होगी अगर आप यूज करते हैं promo code PD10, the prices will just fall even more. So use the code PD10 and save your hard earned money. तो इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.